आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं Reliance Power stock के बारे में। फंडामेंटली ये बहुत ही स्ट्रांग स्टॉक है और जिस प्रकार से खुद के फंडामेंटल को इसने स्ट्रांग किया है, श्योरली इस स्टॉक में एक स्ट्रांग बाउंस बैक आते हुए दिखेगा। इस स्टॉक को टेक्निकली आप देखेंगे तो जहां एक साल में स्टॉक ने लगभग एक सौ चौरासी परसेंट और पिछले दो साल में इस स्टॉक ने लगभग वन थाउजेंड परसेंट के आसपास का रिटर्न दिया है, वहीं पिछले सिक्स मंथ से ये स्टॉक कंसोलिडेट होते हुए दिख रहा है। ओवरऑल इस स्टॉक को अप मूव नहीं होने का सबसे बड़ा कारण मार्केट के वॉलेटिलिटी या फिर मार्केट में एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड नहीं। जब मार्केट 17,200 के ऊपर ट्रेंड करेगी तो श्योरली ये स्टॉक वन साइडेड अप ट्रेंड दिखेगा और ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है इस स्टॉक को 14 के आसपास के प्राइस पे बाइंग करने का। इस स्टॉक में अभी हम देखते हैं कि लगभग 60 परसेंट के आसपास की डिलीवरी कंटिन्यूअस बाइंग होते हुए दिख रही है और पिछले वन वीक में इस स्टॉक ने लगभग सिक्स परसेंट के आसपास का रिटर्न दिया है। पर्सनली मैं इस स्टॉक को लेकर के बहुत ही बुलिश हूँ, जिस प्रकार से ये स्टॉक फंडामेंटली इंप्रूवमेंट होते हुए दिखा है। साथ में ही प्रमोटरों ने भी अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, तो इसीलिए पर्सनली देखेंगे अगर डीआईज और एफआईज की होल्डिंग भी बढ़ते हुए दिखी है तो इस स्टॉक को लेकर के व्यू बुलिश है। ग्यारह रुपए के स्टॉप लॉस लगा करके twenty plus short term target के लिए विद इन थ्री मंथ के लिए बाइंग किया जा सकता है। वहीं लॉन्ग टर्म अगर इस स्टॉक को होल्ड करते हैं तो इस स्टॉक में श्योरली फिफ्टी प्लस तक के टारगेट्स दिख सकते हैं।